अब एक सूपर एक्स्क्लूजिव खबर का रुख कर लेते हैं सरकारी कंपनी शिपिंग कॉर्परेशन ओफ इंडिया यानि कि सच्चिफ की बैठर जहां SCI के विनिवेश को लेकर अगले कदमों पर होगी चर्चा यह बहुत इंपोर्टन बात है क्योंकि आप देखिए सरकार ने 18 जनवरी इसकी फाइनाशल बिट की तारीक डाली है सूत्र में बता रहे हैं कि अब इसमें जो टेक्निकल चीजें हैं उस पर बातचीत होगी स्पेशली अगर नॉन कोर आसिट्स को जो डीमर्ज करके एक नई कंपनी बनाने की बात की गई है उस पर आगे स्टेप्स की बात होगी और और हमें अब यह पता चला है कि इस कंपनी को जो डीमर्ज होकर अलग बनेगी उसको एक अलग से लिस्ट भी कि आजाएगा और उसको सब्सिडिरी SCI की ना हो यह देखने की बात होगी क्योंकि जब बोलिया लगेंगी उससे पहले यह प्रक्रिया पूरी हो जाने चाहिए सरकार का यह मानना है और फाइनेशल बिड़क कोर बिजनस के लिए ही बोली लगाएंगे और यह कंपनी अलग से CPSC यानि की एक पब्लिक सेक्टर कंपनी हैं एंटिटी के रूप में बन जाएगी यह सब्सिडियर नहीं होगी यह मैं बता दूँ और यही काम है सरकार जिसकी तरफ आगे बढ़ रही है दीपम ने इसके लिए MCA यानि Ministry of Corporate Affairs के पास प्रपोजल या प्रस्ताफ भीजा है और Financial Bits ये प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही मंगाई जाएगी तो अगर हो सकता 18 जनवरी की देट आगे भी छेकी जाए उसका यही माइने होगा कि इसकी सारी प्रक्रिया पूरी हो जाए और एक अलग कंपनी बनने की जो तयारी है सरकार वो कर ले उसको डीमर्ज कर दें बिल्कुल वही जो आपने देखा था Hemisphere Property यानि VSNL से Hemisphere Properties हुई जहांपर वो Land Bank पूरा Hemisphere Properties में डाला गया यही प्रॉसेस होगा इस कंपनी के लिए भी तो आप देखिए इस हफते एहम बैटक जहांपर Cabinet सचिफ इस पर चरचा करेंगे और इसके Next Steps की बात करेंगे SCI कभी निवेश सरकार का एक बेहत इंपोर्टन एजेंडा है और इस पर काम होते हुए नजर आएगा जाहर तोर पर ये एक बड़ा एजेंडा है और लगातार हम इससे जुड़ी खबरे इससे जुड़ी अपडेट आपके पास लेकर आते रहे हैं मारकेट के लिए मोस्ट अवेटेट निउस है और जी बिजनस सबसे पहले आपके लिए इससे जुड़ी एक्स्क्लूजिव खबर लेकर है स्वाति शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और बताने के लिए दर्शकों को कि अब इसमें क्या एक्सपेक करके चला जा सकता है इस स्टॉक ने कल अच्छा प्रदर्शन भी दिखाया है और तकरीबन पौने चार फीसेदी की स्ट्रेंथ लेकर स्टॉक कल बंद होने में कामियाब रहा है